हेलो एवरीवन, आज बात करेंगे DSC 15 Dalit writings की। I hope आप सबकी प्रेपरेशंस अच्छी चल रही हैं। कैसी चल रही हैं मुझे लिखकर बताइए कमेंट्स में। The last will of a Dalit poet by Jayant Parmar, this is what we are going to cover today. तो ध्यान से देखिए पूरा वीडियो, बिना फॉरवर्ड किए, बिना कोई भी पॉइंट स्किप किए, और आपको एग्जाम्स में अच्छे मार्क्स ज़रूर मिलेंगे। Before moving further, please do not forget to share and subscribe the channel. आप टेलीग्राम चैनल की मेंबरशिप भी ज्वाइन कर सकते हैं and very soon I will give you the PDFs for preparation of all semester 5 topics. मैं बाकी सभी सेमेस्टर्स की पीडीएफ भी प्रिपेयर कर रही हूँ, लेकिन अभी ऑड सेमेस्टर्स हैं और इनकी ज़्यादा अर्जेंसी है, तो मैंने ऑड सेमेस्टर से सेमेस्टर 5 से शुरुआत की है। जब आप, जब तक आप लोग सेमेस्टर 6 में पहुँचेंगे, मैं सेमेस्टर 6 के पीडीएफ्स भी प्रिपेयर कर चुकी होंगी और वो भी आपको मिल जाएंगे। तो ये हैं आपके तीन मेजर टॉपिक्स DSC 13, 14 and 15। इसमें से 13 थोड़ा सा ज़्यादा ही टफ है, लेकिन कोई बात नहीं, आप वीडियोस देखेंगे और पीडीएफ से अपनी स्टडीज़ की रिवीजन करेंगे तो बहुत अच्छी प्रिपरेशन हो जाएगी। अपने टॉपिक की बात करते हैं, last will of a Dalit poet. Poetry है ये जो हम करने वाले हैं and the writer is Sahitya Akademi award winner Jayant Parmar, who is born 1954। Urdu Gujarati दोनों लैंग्वेजेस में लिखते हैं और हमारी जो पोइट्री है that is part of listen to the flames, text and readings from the margins. आप ये ज़रूर याद रखिए, बेशक आप एडिटर का नाम याद नहीं रहता है तो you can skip it, लेकिन टॉपिक का नाम और टॉपिक कहाँ और कौन सी कलेक्शन में पब्लिश हुआ था, किसने लिखा था, उस राइटर की कोई स्पेसिफिक अचीवमेंट्स हैं या नहीं, जैसे यहाँ साहित्य अकेडमी है, तो ये सब लिखते हैं ना, छोटे छोटे पॉइंट्स के आपको मार्क्स मिलते हैं। थोड़ी सी बात करते हैं parmar जी के बारे में। बॉर्न 1954, मार्जिनलाइज्ड बैकग्राउंड है उनका, एक डिसएडवांटेज कम्युनिटी या सो कॉल्ड लोअर क्लास से वो आते हैं, जहां पर उन्होंने बहुत एक्सक्लूजन और ऑपरेशन फेस किया होगा। उनकी पोम्स हमेशा ही वही सफरिंग्स एक्सप्लोर करती हैं, एक्सप्रेस करती हैं। अपनी पोइट्री को उन्होंने एक डिफाइंस की तरह, एक ढाल की तरह, एक चैलेंज की तरह इस्तेमाल किया है अनफेयर सिस्टम को अनवेल करने में। और कहीं ना कहीं उनकी, उनके पूरे वर्क में ही उनकी स्ट्रगल, उनकी कम्युनिटी की स्ट्रगल नज़र आती है। And we can see call for change. सभी चाहते हैं कोई भी मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटी जिसका एक्सक्लूजन हो रहा हो, ऑपरेशन हो रहा हो, वो चाहेगी कि सोसाइटी में चेंजेस आएं। दो कंसर्न्स हैं इस पोइट्री में, एक है ऑस्ट्रसाइजेशन और एक है रेजिस्टेंस। ऑस्ट्रसाइजेशन होगा तो रेजिस्टेंस भी ज़रूर होगा, अगर किसी को एक्सक्लूड किया जाएगा, डिस्क्रिमिनेशन होगा, पार्शियलिटी होगी, तो वो पर्सन रेजिस्ट तो करेगा ही करेगा अपनी एक आइडेंटिटी क्रिएट करने के लिए।
The last will of a Dalit poet translate किया है बेदर बख्त ने from Urdu. A Dalit poet leaves several things behind, a paper dripping wet with blood, a black sun on the night's head, a river of blood, a lantern of his ancestors. तो parmar जी डिस्कस कर रहे हैं कि किस तरीके से Dalit poets have left behind powerful symbolism, जिससे कि उनकी जर्नी नेविगेट होती है, उनकी यात्रा का पता चलता है, हमें उनकी स्ट्रगल का पता चलता है। देखिए कैसे सिंबॉलिज्म्स यूज किए हैं। Paper dripping wet with blood, ये रिप्रेजेंट करता है violent history of Dalit atrocities, Dalits पर क्या-क्या अत्याचार किए गए होंगे। Black sun on the night's head, ये सिग्निफाई करता है the pervasive, the excessive darkness of a Dalit's life. System ने किस तरीके से उनको डिप्राइव किया है बहुत सारी अपॉर्चुनिटी से कि उनकी लाइफ ऐसी हो गई है कि there is a black sun on the night's head. Then he talks about river of blood, lantern of his ancestors. River of blood reflect करता है continuous, continuous discrimination and hardships uh, that is ingrained in the existence of a Dalit writer. Ultimately ये सारी इमेजेस जो है ना दलित नैरेटिव को दिखाती हैं, सिर्फ पर्सनल नहीं, collective journey of the suffering of the whole community. Last में वो कहते हैं लैंटर्न ऑफ हिज एंसेस्टर्स, ये सिंबलाइज करता है कि किस तरीके से उन्हें ये लेगेसी मिली है, ये जायदाद मिली है अपने पुरखों से, अपने बुजुर्गों से कि उनको आ, बस सफ़र ही सफ़र करना है। लेकिन अब शायद ऐसा वक्त आ गया है कि there is a need for social transformation to address all the historical injustices. अन्याय के खिलाफ आवाज़ उठाने का वक्त आ गया है। He never assaults you with symbols, metaphors or personalities, a heavy burden on a donkey's back. He himself a wounded shadow. He has no existence. There is a little difference between him and a broken cup. Parmar ji argue करते हैं कि एक दलित poet है ना, दलित poet, दलित राइटर कभी भी ओवरवेल्म नहीं होता, बहुत से लिटरेरी डिवाइसेस यूज़ नहीं करता, वो तो अपने एक्सपीरियंस को दिखाते हैं आपको। उन लोगों को सिंबल्स, मेटाफर्स, पर्सनालिटीज इस्तेमाल करना नहीं आता। पहले बात होगी कि हमारे साथ क्या-क्या गलत हो रहा है, तब तो बात होगी ना कि हम अपनी पोइट्री को डेकोरेट करें। असॉल्ट वर्ड यूज़ किया गया यहाँ पर, देखिए।
The term assault refers not to the physical violence but to the way poets' words you know reveal normalized discrimination in a caste-based society. Poets सिर्फ रिवील कर रहे हैं कि डिस्क्रिमिनेशन को आपने कैसे कितना नॉर्मलाइज कर दिया है कि एक दलित ये काम नहीं कर सकता, वो काम नहीं कर सकता है, पढ़ाई नहीं कर सकता है, अपनी बारात में घोड़े पर नहीं चढ़ सकता है, समथिंग लाइक that. दलित्स के लिए बहुत से रूल्स बनाए जाते हैं, this is for us, that is for you, and that too in a humiliated way. While Dalit writing एक you know um, आज तक की सारी ट्रबल्स को रिकाउंट ज़रूर करती है, लेकिन इसका एम किसी को एक्चुअल में असॉल्ट करना नहीं है, लेकिन प्रोवोक करना है सोसाइटी को about the needed equality and transformation. बाद में वो बात करते हैं heavy burden on donkey's back. ये सिंबलाइज करता है पर्सनल एंड कलेक्टिव ऑपरेशन, किस तरीके से पूरी की पूरी कम्युनिटी का एक कलेक्टिव ऑपरेशन किया जा रहा है, उन्हें दबाया जा रहा है। By describing himself as a wounded shadow और अ ब्रोकन कप, ब्रोकन कप की, की भी बात की गई है। देखिए ही हाईलाइट्स कितना डीह्यूमनाइजेशन हो रहा है। एक ब्रोकन कप जो है कोने में अलग से रख दिया जाता है ना, कई लोग रख देते हैं कि थोड़ा सा टूटा है, हमारी मेड इसमें पानी पी लेगी, हमारी मेड इसमें चाय पी लेगी। तो एक ब्रोकन कप और एक दलित इंसान की ट्रीटमेंट में कोई फर्क ही नहीं है। सोशल मार्जिनलाइजेशन जो है that is still ongoing and there is still absence of values assigned to Dalit lives. तो अभी भी इक्वालिटी की बातें ऑन पेपर तो बहुत होती हैं, लेकिन दलित्स को अभी भी बहुत सी जगहों पर ऑपरेशन फेस करना पड़ता है। Maybe living in urban cities हमें वो एक्सपीरियंस नहीं होता जो कि रूरल एरियाज में होता है। He who makes images with cow dung has at least the sense to know that in the hourglass, in the smell of exiled earth, in the sunflower of rebellions, in the sphere of the pen and the ink, art lives forever. Parmar ji यहाँ पर एग्जामिन कर रहे हैं relationship between a Dalit socio social existence and transformative power of art. Dalits की सोशल एग्जिस्टेंस क्या है वो तो सब जानते हैं, लेकिन पावर ऑफ आर्ट क्या है वो सब लोग नहीं जानते। तो ही is trying to से कि हम अपनी इस राइटिंग की पावर से ही एक डिफरेंस लाएंगे। He highlights the close connection between Dalit and nature while addressing the discrimination they face in accessing everything they are performing menial tasks, है ना। जितनी भी सो कॉल्ड लोअर जॉब्स होती हैं, काउ डंग उठाना, साफ सफाई करना, वो सब दलित्स के साथ एसोसिएट की जाती हैं, लेकिन उनकी स्ट्रगल है, देखिए ये सोशल ऑस्ट्रेसिज्म सोसाइटी से एकदम कट जाना कि तुम लोग ऐसे काम करते हो जिससे you know हम लोग दूषित हो जाते हैं, प्रदूषित हो जाते हैं, उनको अलग थलग कर दिया जाता है। वही इंसान सफाई करके जा रहा है, लेकिन उस इंसान को आप टच नहीं कर सकते क्योंकि फिर वो आपके लिए खराब हो जाता है। तो सनफ्लावर of रिबेलियन ये भी बात की उन्होंने, ये सिंबलाइज करता है कि हाँ उनकी जो स्ट्रगल है ना, जो उनका रेजिस्टेंस है, रेवोल्यूशन है, वो काफ़ी you know काफ़ी नाजुक है, लेकिन कोई बात नहीं, वो अपना ये नाजुक सा रिबेलियन भी कंटिन्यू करेंगे। तो while Dalit poets may lack recognition now, अभी हो सकता है उन्हें रिकॉग्निशन नहीं मिल रही है, लेकिन अपने पेन और इंक यानी कि अपनी राइटिंग के थ्रू, अपनी आर्ट के through, they will make their place and they will achieve human rights, equality and justice. But now he is looking for his existence, he is looking for himself, he is proud to call himself a Dalit poet. ये है फाइनल स्टेंजा। Parmar जी एम्फेसाइज करते हैं कि दलित पोएट्स की सर्च जो है अपनी आइडेंटिटी और एग्जिस्टेंस के लिए है। इतना ही दे दो तुम, सोसाइटी को कहते हैं इतना ही दे दो तुम कि हमें एक इंसान मानना शुरू कर दो, हमें तो अपनी एग्जिस्टेंस चाहिए, हम हमें वो टाइम पीरियड चाहिए कि हम प्राउड से कह सकें कि हम दलित पोएट हैं, हमें अपनी आइडेंटिटी छुपानी ना पड़े। इस तरीके का एक ऐसे क्वेश्चन आपको आ सकता है एग्जाम में, what is the, why is the notion of self representation significant. अपने आप को रिप्रेजेंट करना इतना ज़रूरी क्यों है दलित्स के लिए? Because it allows Dalits to reclaim their story, challenge stereotypes and assert their identity. नहीं करेंगे तो कैसे दिखाएंगे अपनी आइडेंटिटी? अपना एक्सपीरियंस शेयर करेंगे ना, बताएंगे क्या क्या एट्रोसिटीज हमारे साथ हुई, क्या क्या इश्यूज ऑफ इनइक्वालिटी रहे। पॉलिटिकल पावर्स को बताना बहुत ज़रूरी है कि दलित्स की भी एक वॉइस है, उनकी डिग्निटी, उनका सम्मान, उनका रिकॉग्निशन, उनकी एम्पावरमेंट होने की होप तो है कम से कम। जब तक बताएंगे ही नहीं तो how can they fight for their rights. इसी आंसर को एक्सपैंड किया है मैंने पीडीएफ में और, और भी क्वेश्चंस प्रिपेयर किए हैं सभी टॉपिक्स के जो कि exactly exam point of view से हैं। ये तीन पीडीएफ्स आपको मिलेंगी, जितना भी हम वीडियोस में डिस्कस करते हैं उससे एक्सपैंडेड हैं सभी पीडीएफ्स, और पीडीएफ में मैंने ऐसे क्वेश्चंस भी दिए हैं। पीडीएफ के थ्रू आपकी रिवीजन इतनी अच्छी हो जाएगी कि आपको फॉर श्योर एग्जाम्स में अच्छे मार्क्स मिलेंगे, provided your basic English is okay. अगर आपकी बेसिक english ग्रामर अच्छी है तो ये पीडीएफ्स आपको बहुत हेल्प करेंगी। 46 पेजेस की DSC 13 की, then DSC 14 23 pages, DSC 15 25 pages. तो ये पीडीएफ्स बिल्कुल directly exam point of view से बनाई गई पीडीएफ्स हैं।
Please do not forget to share and subscribe the channel. मैं आपको एक टेलीग्राम लिंक प्रोवाइड करूंगी जिस चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं आप। वहां पर वीडियोस के अपडेट प्रोवाइड किए जाएंगे रेगुलरली। उन वीडियोस को देखिए, सभी लेक्चर्स को देखिए, आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी हो जाएगी। तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दिया जाएगा और सभी PLAYLISTS के लिंक्स भी। Good luck to all of you for your upcoming examination.